नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका fantastic Nifty चैनल पे। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं एक छोटा सा micro cap stock के बारे में जिसका मार्केट कैप आज के दिन में मात्र 1100 करोड़ का है। सिर्फ 1100 करोड़ का एक छोटी सी कंपनी, लेकिन ताज्जुब की बात है ये अपने क्षेत्र में मार्केट लीडर है। जी हाँ दोस्तों, 90% से भी ज्यादा मार्केट शेयर है इस छोटी सी माइक्रो कैप कंपनी के। तो कौन सा स्टॉक है, क्या मार्केट शेयर है, फ्यूचर प्रोस्पेक्ट क्या है, सब कुछ बात करूंगा। वीडियो को एंटायर देखिए, काफी सस्ते और अच्छे स्टॉक है, तो वीडियो को पूरा देखिएगा, आपके लिए फायदेमंद होगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपको बताना चाहूंगा कि आप fantastic Nifty प्लस के मेंबरशिप ले सकते हैं, ओनली one fifty nine rupees per month. आपको इतने सारे बेनिफिट मैं देने वाला हूं। डिस्क्रिप्शन चेक कीजिए, पूरा लिख के रखा है, ज्वाइनिंग का लिंक भी है, पसंद आए तो ज्वाइन कर सकते हैं। और अगर आपको वेरीफाई करना है, आप हमारे कम्युनिटी टैब में चले जाए, चैनल पेज में कम्युनिटी टैब को चेक करें, आपको काफी सारी जानकारी और हमारे इंट्राडे कॉल्स कैसे होते हैं, डेली कॉल्स कैसे होते हैं, वो मिल जाएंगे। चलिए दोस्तों, देखते हैं इस छोटे से कंपनी के बारे में। और जैसे मैंने आपको बताया, 1100 करोड़ का मार्केट कैप है, छोटी सी कंपनी करंटली 117 रुपए पे मौजूद है। मैं चार्ट के माध्यम से आपको दिखाऊंगा कि इस कंपनी कहां, ये फिलहाल कहां तक पहुंच सकता है, टेक्निकली क्या-क्या पॉसिबल है, तो बने रहिए, आपके लिए technical एनालिसिस भी आने वाला है। स्टॉक का पी रेशियो है 48 के आसपास, बुक वैल्यू है 47, प्राइस टू बुक वैल्यू लगाएंगे तो लगभग 3 के आसपास आएगा, बहुत ही सस्ता है। सेक्टर का बात करूं तो सेक्टर के पी रेशियो से सस्ता ट्रेड कर रहा है। Return on capital employed 9%, return on equity 7%, debt 260 crore का है। नीचे आके चार्ट को देख सकते हैं, चार्ट काफी तेजी से आगे बढ़ रहा है। ये एक साल का चार्ट है और ये 3 साल का चार्ट है, आप देख सकते हैं ये काफी गिरता है, उसके बाद बॉटम बनाता है अराउंड 60 टू 80 रुपीस और फिर से यहाँ पे तेजी लग चुका है। अभी फिलहाल 117 रुपए पे ट्रेड कर रहा है। नीचे आके इसका प्रदर्शन दिखाऊं, अभी भी मार्च का रिजल्ट निकला नहीं है, प्रदर्शन दिसंबर तक ही है, लेकिन काफी अच्छा है। पिछले दिसंबर में 10 करोड़ का प्रॉफिट, दिसंबर 2020 में 23 करोड़ का प्रॉफिट, ये काफी अच्छा है। रेवेन्यू भी अच्छा ग्रो किया है, प्रॉफिट मार्जिन 11% से बढ़ के 18% हो गया है। तो कंपनी के लिए ये काफी अच्छी है और मार्च का रिजल्ट इस कंपनी के लिए काफी अच्छे आने वाले हैं, तो वो मैं सब कुछ दिखाऊंगा और आगे चल के कंपनी कैसा प्रदर्शन कर सकता है, इसके सेक्टर के प्रोस्पेक्ट क्या है, सब कुछ बात करूंगा। तो वीडियो को पूरा देखिए दोस्तों, लाइक करके देखते रहिए। मैं आपसे बात कर रहा हूं एनआरबी बेयरिंग्स के बारे में। एनआरबी बेयरिंग्स सबसे पहले आपको बताना चाहूंगा, ये मार्केट लीडर है बेयरिंग्स में, ऑटोमोटिव बेयरिंग में ये मार्केट के लीडर है। यही चीज मैं आपको दिखाना चाहता हूं, आप देख सकते हैं यहाँ पे Today over 90% of the vehicle on Indian roads run on NRB parts. तो आप समझ सकते हैं बेयरिंग्स, व्हील का बेयरिंग हो गया, इंजन का बेयरिंग हो गया, जो भी मूविंग पार्ट्स है उसमें बेयरिंग्स लगते हैं और उसमें 90% ऑफ व्हीकल जो इंडियन रोड्स पे चलते हैं उसमें एनआरबी बेयरिंग्स लगे हुए हैं। तो आप समझ सकते हैं कंपनी छोटी सी है लेकिन मार्केट बहुत अच्छा ग्रैब करके रखा है। और आपको अभी समझ में आ रहा होगा कि ऑटोमोबाइल सेक्टर में धीरे-धीरे ग्रोथ होगा तो एनआरबी बेयरिंग्स में भी धीरे-धीरे ग्रोथ होगा, क्योंकि अभी फिलहाल ऑटोमोबाइल सेक्टर डाउन चल रहा है और जैसे-जैसे अनलॉक की प्रक्रिया होगी, वैक्सीनेशन बढ़ेंगे, ऑटोमोबाइल सेक्टर में हमें अच्छा सा डिमांड वापस आने में देखने को मिलेगा। और इसी के साथ साथ उनसे जुड़ी जो भी इंडस्ट्री है, tyre, auto ancillary, NRB bearing जैसे जो भी कंपनी है, इन सबको अच्छा तेजी देखने को मिल सकता है। मैं डिटेल में इनके प्रोडक्ट के बारे में नहीं जा रहा हूं, आप इनके वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं। मैं सीधा जाऊंगा इसका क्या प्रोस्पेक्ट है, क्या हो सकता है आगे, क्या फ्यूचर प्रोस्पेक्ट है उसके बारे में। सबसे पहले automotive bearings in India, how is it shaping. अभी तो फिलहाल दोस्तों काफी डाउन है, लेकिन शेपिंग आने वाले समय में काफी अच्छा हो सकता है, क्योंकि जैसे जैसे अनलॉक की प्रक्रिया होगी, जो मैंने आपको कहा, जैसे जैसे अनलॉक की प्रक्रिया होगी ऑटोमोबाइल सेक्टर में डिमांड वापस आएंगे और ऑटो एंसिलरी कंपनीज में भी डिमांड वापस आएंगे। तो आपको थोड़ा सा टाइम देना पड़ेगा और वो टाइम धीरे-धीरे आ चुका है। मैं जब आपको चार्ट दिखाऊंगा, चार्ट में भी आपको समझ में आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों एंजल ब्रोकिंग ने एनआरबी बेयरिंग्स का टारगेट भी दे दिया है एक सौ पचास रुपए। हम चार्ट के माध्यम से देखेंगे कि ये एक सौ पचास रुपए कैसे आ रहा है। इसके पहले आप दोस्तों आगे बढ़ूंगा और आपको मैं दिखाऊंगा कि इसका पूरे इंडस्ट्री का प्रोस्पेक्ट क्या है, सिर्फ इंडिया में नहीं, ग्लोबली बेयरिंग्स, ऑटोमोबाइल बेयरिंग्स के प्रोस्पेक्ट क्या है वो भी दिखाऊंगा। लेकिन उसके पहले आपको रिक्वेस्ट जरूर करूंगा, आप smallcase के जरिए एनआरबी बेयरिंग्स में अभी से इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। किसी भी स्टॉक में अगर आपको इन्वेस्टमेंट करना है एसआईपी के माध्यम से तो आप smallcase के जरिए कर सकते हैं। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, एप्लीकेशन को डाउनलोड करके रजिस्टर कीजिए, अपने से पोर्टफोलियो बनाइए, कोई भी स्टॉक डालिए, एनआरबी बेयरिंग्स को डालिए, क्वांटिटी अमाउंट सेट कीजिए और एसआईपी शुरू कर दीजिए। आपके लिए मैंने कई सारे पोर्टफोलियो भी डिस्क्रिप्शन में बना के रखा है, चेक कीजिए क्या स्टॉक है, क्या पोर्टफोलियो आपको पसंद आएगा। डिस्क्रिप्शन चेक कीजिए, आपके लिए मैं काफी सारे अच्छे अच्छे पोर्टफोलियो बना के रख दिया है। तो देखिए smallcase के जरिए आप एसआईपी कर सकते हैं। लॉन्ग टर्म वेल्थ क्रिएशन के लिए smallcase को इस्तेमाल कीजिए। डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, मेरा भी पोर्टफोलियो का लिंक मिल जाएगा। आगे बढ़ के दोस्तों मैं प्रोस्पेक्ट आपको बताना चाहता हूं, automotive wheel bearing after market forecast 2027 तक क्या फोरकास्ट है। अभी के लिए कहा जा रहा है 2019 में ये टोटल मार्केट का साइज था 176 बिलियन डॉलर और हर साल 5.8% के आसपास ग्रोथ यहाँ पे देखने को मिल सकता है। तो डेफिनेटली इनको फायदा होगा और इस रिसर्च में एनआरबी बेयरिंग्स का नाम शामिल किया गया है। इसके साथ साथ global bearing for mechanical and electrical product, ये तो पहले हमने देखा था ऑटोमोबाइल सेक्टर में बेयरिंग का काम, अभी देख रहे हैं मैकेनिकल एंड इलेक्ट्रिकल डिवाइसेस जो हैं उनमें बेयरिंग्स का क्या फ्यूचर प्रोस्पेक्ट है, और वो भी दोस्तों काफी अच्छे हैं, काफी अच्छा ग्रोथ यहाँ भी हो सकता है। और इस रिसर्च में भी दोस्तों एनआरबी बेयरिंग्स का नाम शामिल किया गया है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो एनआरबी बेयरिंग को दोस्तों आप जरूर से चूज कर सकते हैं, smallcase के जरिए जरूर से निवेश करना शुरू कर सकते हैं। और अगर आपको रिटर्न के बारे में बताऊं तो पिछले एक साल में ऑलमोस्ट पैसा डबल कर दिया है। सीधा हम चार्ट में चले जाएंगे और वहां पे आपको थोड़ा सा समझाएंगे कि कहां तक पहुंच सकता है इमीडिएट बेसिस पे। तो आप चार्ट देख सकते हैं काफी गिरता है, तो इसी गिरावट का फायदा उठा के हम इसका रिट्रेसमेंट खोजने की कोशिश करेंगे फिबोनाची टूल के माध्यम से। तो हम सबसे पहले एक फिबोनाची लेवल ड्रॉ कर लेते हैं, यहाँ पे ऊपर 100%, नीचे आके करेंगे 9, इसका 0%। तो ये टोटल गिरावट को हमने ड्रॉ कर लिया। रिट्रेसमेंट आप देख सकते हैं ऑलरेडी 38% रिट्रेसमेंट हो चुका है 112 रुपए। इसके बाद दोस्तों नेक्स्ट लेवल है एक सौ बत्तीस रुपए पे, जो है 50% रिट्रेसमेंट। लेकिन मैं अभी आपको एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ करके दिखाना चाहता हूं, एक हॉरिजॉन्टल ट्रेंड लाइन, यहाँ पे इसको मैं ड्रॉ करूंगा। अब इस लेवल पे ड्रॉ करने का कारण क्या है? कारण है दोस्तों कि पिछले बार, मतलब काफी पहले यहाँ पे ट्रिपल टॉप का रेजिस्टेंस लगा था। मैं आपके लिए ड्रॉ करता हूं, देख सकते हैं एरो देके मैं 3 बार एरो को डालूंगा और आप देख सकते हैं स्टॉक ने 3 बार रेजिस्टेंस लिया था। को अभी ये रेजिस्टेंस आ रहा है 140 रुपए पे, तो इमीडिएट बेसिस पे 140 तक ये स्टॉक आराम से पहुंच सकता है। उसके पहले इसके पास कोई रेजिस्टेंस भी नहीं है। साथ में अगर मैं ट्रेंड लाइन ड्रॉ करूं, देखिए ये स्टॉक जिस रास्ते से मूव कर रहा है, जिस तरीके से मूव कर रहा है, उस पर मैं एक रेजिस्टेंस का ट्रेंड लाइन भी ड्रॉ कर सकता हूं और ये ट्रेंड लाइन जाके 140 पे ही मीट होता है। तो दोस्तों आप समझ सकते हैं 140 नियर टर्म का टारगेट एनआरबी बेयरिंग में आपको आसानी से देखने को मिल सकता है। वहां पे जाके हम चेक करेंगे कि कैसे आगे इसका प्रोस्पेक्ट है और सुपर ट्रेंड में भी बाय सिग्नल है, वॉल्यूम भी अच्छे हैं, आरएसआई भी अच्छे हैं। तो एनआरबी बेयरिंग्स आप करंट लेवल पे खरीदारी कर सकते हैं। इमीडिएट टारगेट 140 और एक साल का बाद का टारगेट की बात करूं तो लगभग 190 रुपए तक ये पहुंच ही सकता है। तो इसको आप जरूर से स्टडी कीजिए। मुझे उम्मीद है आपको एनआरबी बेयरिंग पसंद आएगा। smallcase के जरिए आप जरूर इसमें निवेश कर सकते हैं। और फिलहाल के लिए कमेंट करके बताइए आपको एनआरबी बेयरिंग के बारे में कैसा लगा, कैसा लगा technical एनालिसिस, कैसा लगा इसका टारगेट, जो भी आपका राय है इसके बारे में मुझे जरूर कमेंट करके बताइएगा। Thanks for watching the video दोस्तों, पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा, वीडियो को सबके साथ शेयर भी कर दीजिएगा। Thank you again for watching this video.